Hello guys, welcome to daily PIB analysis. So daily PIB analysis में आज जो हम दो टॉपिक्स करने वाले हैं वो है Pradhan Mantri National Apprenticeship Melas और सेकंड है project mausam. तो आपको पता है कि project mausam बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है। सो आर्ट एंड कल्चर का आपको पता है क्वेश्चन तो बहुत आते हैं, लेकिन कहाँ से आएगा क्वेश्चन ये हमें पता नहीं चलता। तो यहाँ से हमें एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकता है, तो इसको हमने अच्छे से देखना है। एंड जहाँ तक नेशनल अप्रेंटिसशिप स्कीम की बात है तो ये आपका जी एस थ्री का पार्ट बनता है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं इकोनॉमी, ग्रोथ, डेवलपमेंट से रिलेटेड है। So without further ado let's start with the two schemes for PIB today. तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, यानी कि Pradhan Mantri Apprenticeship mela या अप्रेंटिसशिप स्कीम की। तो ये जो स्कीम है ये कुशल भारत, सशक्त भारत और prime minister skill India mission, इन सभी का एक आप कह सकते हो अमेलगमेशन ही है, जिससे कि हम करियर अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना चाहते हैं, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग को प्रोवाइड करना चाहते हैं। और जो ministry of skill development and entrepreneurship है वो इसको ऑर्गेनाइज करती है। तो ये मेले लगते हैं जहाँ पे आपको अलग अलग तरह से आर्टिकलशिप के ज़रिए सिखाई जाती हैं, स्किल डेवलपमेंट कराई जाती हैं। और 280 लोकेशंस पे 28 स्टेट्स और यूटीज़ में ये जो है मेला लगाया जाएगा। तो इस मेले के थ्रू हम चाहते हैं कि हम बडिंग एंटरप्रेन्योर्स को ज़्यादा से ज़्यादा आप कह सकते हो स्किल डेवलप करके दें, ताकि वो जल्द से जल्द अपने एम्स को, ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाएँ, जिससे कि इंडिया के अंदर भी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ और ज़्यादा बढ़ें। तो यहाँ पे आप इस पैम्फलेट को भी देख सकते हो। पैम्फलेट के अंदर आपको बेनिफिट्स फॉर द एस्टैब्लिशमेंट में दिखा हुआ है कि गवर्नमेंट जो है 25% आपको जो है स्टाइफन प्रोवाइड करेगी, तो आपका जो खर्चा है वो नहीं होगा ट्रेनिंग पे, 25% वो देगी गवर्नमेंट देगी। इसके अलावा manufacturing, service sector, trade sector, उन सबको जो है फुल टाइम अच्छे जॉब स्किल्ड वर्कर्स मिल जाएंगे। जो अप्रेंटिस हैं उनको चालीस चार चार हज़ार प्लस घंटे का जो है एक्सपोजर मिलेगा, चाहे वो अलग अलग सेक्टर्स हों, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स हों, टेलीकॉम सेक्टर हो, रिटेल सेक्टर हो, आईटी हो, ऑटोमोबाइल हो, तो इनसे उनको एक्सपोजर ज़्यादा मिलेगा और वो अपने खुद की स्किल डेवलपमेंट के बाद ज़्यादा अच्छी जॉब प्लेसमेंट जो हैं वो पा सकेंगे। इसके अलावा उनको डायरेक्ट वर्क प्रोक्योर करने में आसानी होगी, जैसे कि सपोज करो कोई इलेक्ट्रीशियन है, कोई प्लम्बर है, कोई कुछ भी है, तो उसको डायरेक्ट से वर्क प्रोक्योर करना आसान हो जाएगा। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं स्किल डेवलपमेंट की, तो जो hair dresser, beautician, painter, stenographers, इनकी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाएंगी। जैसे कि आपने देखा होगा कि पहले किसी टाइम पे स्टेनोज जो थे वो पाँच रुपये पेज या दस रुपये पेज लेते थे। आज के डेट में ऐसे स्टेनोज भी हैं जो दस रुपये पेज की जगह पचास रुपये पेज, अस्सी रुपये पेज भी लेते हैं, अगर आप उनसे कोई टाइपिंग का वर्क कराते हो तो। उनकी वैल्यू इससे इंक्रीज़ हो जाती है, उनकी एक्सपर्टाइज इंक्रीज़ हो जाती है। तो इस एम के अंदर हमारा इस इनिशिएटिव के अंदर एम है कि हम एक लाख से ज़्यादा अप्रेंटिसेस को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करें, उनके स्किल बूस्ट करें और हो सके तो उनको इमीडिएटली एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड कर सकें। तो ये सारी की सारी इसकी समरी आ जाती है। और जैसा मैंने आपको बताया, मिनिस्ट्री है ministry of skill development and entrepreneurship And Pradhan Mantri National Apprenticeship Mela, जो कि P N N P M N A M के नाम से भी जाना जाता है। अब नेक्स्ट आता है project mausam. ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, आर्ट एंड कल्चर का भी ये पार्ट जो है वो बनता है। तो ए एस आई यानी कि आपका जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसने टू डे नेशनल कॉन्फ्रेंस किया था project mausam पे, जिसका संस्कृताइज्ड नाम रखा गया है जलाधिपुरा यात्रा। जलाधिपुर यात्रा, exploring cross culture linkages along the Indian Ocean rim countries. तो जो भी इंडियन ओशन के रिमिंग कंट्रीज़ हैं, यानी कि ये आपका इंडियन ओशन है और ये आपके रिम कंट्रीज़ हैं, तो इनका जो एक क्रॉस बॉर्डर कल्चरल कनेक्शन है उसको यहाँ पे एक्सप्लोर करने की बात जो है वो की जाती है। तो इंडियन ओशन रिम कंट्रीज़ को आपको याद करना है। इससे हम मानसून विंड्स को और क्लाइमेट फैक्टर्स को देखेंगे कि उसने हिस्ट्री को किस तरह से चेंज किया, क्योंकि मौसम या जो मानसून है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है across the history of India. और उन मानसून विंड्स के थ्रू ही जो सेलर्स हैं वो आते थे, ट्रेड करते थे, उसके हिसाब से एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होती थी, तो इसीलिए मौसम नाम इसका दिया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने इसको जो है शुरू किया है और यूनेस्को का जो thirty eighth world heritage committee था दोहा कतर में 2014 में, तब इसको शुरू किया गया था। इसका इम्प्लीमेंटेशन सेंटर है Indira Gandhi National Centre for Arts, New Delhi. तो वो इसको इम्प्लीमेंट करता है, नोडल एजेंसी है, कोऑर्डिनेट करता है नेशनल म्यूजियम्स के साथ और अन्य चीज़ों के साथ। अब जो project mausam है उसका जो एम है वो ये है कि हमें किस तरह से नॉलेज जो है मानसून विंड्स की, उससे ट्रेड इन्फ्लुएंस हुआ, इंडियन ओशन के अंदर इंटरेक्शंस हुआ, उसके अलावा नॉलेज सिस्टम्स इन्फ्लुएंस हुए, ट्रेडिशंस और टेक्नोलॉजीज, आइडियाज़, ये सारे के सारे किस तरह से सी रूट के थ्रू चेंज हुए। तो आपको पता है जैसे नंबरिंग है, अरेबिक्स को तो नंबर्स आते ही नहीं थे, अरेबिक कंट्रीज़ को इंडियन न्यूमरल सिस्टम था। तो हमने मैथ्स किस तरह से अरब ट्रेडर्स ने हमसे मैथ्स सीखा और आगे जाके वो यूरोप में गया, जिसके कारण उसका नाम अरेबिक न्यूमरल्स पड़ गया। सिमिलरली जो थ्योरम्स हैं वो बहुत सारी थ्योरम्स ऐसी हैं जो अरेबिक मैथमेटिशियंस के नाम पे हैं, जबकि वो सीख के यहाँ से गए थे। तो ये सारे क्रॉस कल्चरल लिंक्स हैं जो हमें पता चलते हैं। सिमिलरली बहुत सारी ट्रेडिशंस ऐसी होंगी जो शायद वहाँ से ओरिजिनेट होके यहाँ पे आई, या कहानियाँ ऐसी होगी जो यहाँ पे ओरिजिनेट होके वहाँ पे गई। तो ये सारा का सारा स्टडी जो है हम project mausam के अंदर करेंगे। इन जो एक्सचेंजेस होंगे इस तरह के, उससे हमें ये भी फ़ायदा मिलेगा कि आसपास के लोगों के अंदर भी एक मैक्रो लेवल पे कनेक्ट देखने को मिलेगा, एक री इस्टेब्लिशमेंट देखने को मिलेगा, एक आइडेंटिटी ऑफ वननेस जो है वो देखने को मिलेगी। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाती हैं with respect to project Mausam.
So with this we have completed the topic. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती रहे। अगर आप UPSC CSE की अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अब मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप यूपीएससी का अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लें जनरल स्टडीज़ के लिए, जिसके अंदर आपको प्लस, आइकॉनिक और लाइट तीन वेरिएंट्स मिल जाते हैं। प्लस वेरिएंट के अंदर आपका फुल कोर्स रहता है, आइकॉनिक के अंदर आपको one on one live mentorship मिल जाती है, जिसके अंदर अगर आपको कोई भी सपोर्ट चाहिए, मोटिवेशन है, स्ट्रैटेजी बिल्डिंग है, उसके अंदर आपको एक डेडिकेटेड अनअकैडमी का ट्यूटर जो है आपको लगातार आपके टच में रहेगा, हेल्प करता रहेगा। और अगर आप एक वेटरन एस्पिरेंट हैं, आप ऑलरेडी कई बार तैयारी कर चुके हैं और आपके अंदर कुछ कमियां जो है वो रह गई हैं, जिसके लिए आप सिर्फ टेस्ट सीरीज एक्सेट्रा या रिवीजन क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप लाइट कोर्स को भी ऑप्ट कर सकते हो। सभी कोर्सेज के अंदर आपको अट्रैक्टिव ई एम आई ऑफर्स और लॉन्ग टर्म प्लान्स के ऊपर डिस्काउंट्स जो हैं वो भी मिल जाएंगे।
जो भी कोर्स आप चूज़ करते हैं उसके अंदर पूरे पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। आप यूज़ करिए मेरा कोड ए एन आई सेवन, ये मेरा रेफरल कोड है, इसको आप यहाँ पे डालेंगे तो प्राइसेस जो हैं टेन परसेंट से डिस्काउंट हो जाएंगे किसी भी कोर्स में, किसी भी ड्यूरेशन के कोर्स में, चाहे आप एक साल का लें, दो साल का लें, एक साल छः महीने का लें, या फिर आप प्लस लें, आइकॉनिक लें, लाइट लें, सभी में आपको ये बेनिफिट जो है वो मिलेगा। एंड उसके बाद आपको करना क्या है, इसका स्क्रीनशॉट मुझे टेलीग्राम पे भेजना है। Once you send me on Telegram I will add you to my group. And उसके बाद आपको कोई भी डाउट्स हों, कोई भी गाइडेंस चाहिए हो विद रिस्पेक्ट टू अनअकैडमी, या कोई भी और हेल्प चाहिए हो विद रिस्पेक्ट टू रिसोर्सेज या अनअकैडमी से रिलेटेड, या कोई आपको नोट्स चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको हेल्प कर पाऊँगा। So this was it for today's video. I hope you like this video और आपको कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching, have a nice day.